चोटीपा, नमाज पढ़ने से क्या होता है? नमाज पढ़ने से अल्ला की इबादत होती है और हम जो दुआ करते हैं वो कबूल होती है आप तो इतने टाइम से नमाज पढ़ रहे हो, दुआ मांग रहे हो, आपकी दुआ कबूल होई? मुझे अल्ला पे पूरा भरोसा है कि मेरी दुआ एक नाई जिन जरूर कबूल होगी मैं भी नमाज पढ़ूँगा तो मेरी दुआ भी कबूल होगी क्यों नहीं होगी पढ़ो नमाज अरे वाईशान आश्र तुम मुझसे पहले नमाज पढ़ने बैठ गए जी छोटी पा मिटने टाइम से नमाज भी पढ़ रहा हूं दुआ भी मांग रहा हूं अभी तक मेरी दुआ कबूल क्यों नहीं होगी आपकी दुआ कबूल हुई हाँ मेरी दुआ कबूल हुई ना क्या दुआ मांगी थी मैं हर रोज यही दुआ मांग थी थी कि मेरा छोटा भाई इशान नमाजी बन जाए और देखो तुम नमाजी बन गए मैंने कहाता ना अल्ला सबकी दूआ कबूल करता है देर से सही पर तुम्हाई दूआ भी एक दिन कबूल करेगा नामज नाई, रोजा नाई, नाई मुखे दारी तादिरी दोरकर पॉर्दशिन नाड़ी किना ताराई पर भे भाईदिर के निते जानना तिर बाड़ी वो लमहा कितना खुबसूरत होगा जब हुजूर पाक सल्लिल्लाह उल्याव आलिह वसल्म तुम्हे तुम्हारे नाम से पुकारेंगे और तुम हैरत से बोचोगे कि या रसूललाह आप मेरा नाम कैसे जानते हैं तो आप सल्लिल्लाह उल्याव आलिह वसल्म फरमाएंगे कि जब तुम दुरूदे पाक पड़ा करते थे मुझ पर तो फरिश्टे मुझ तक तुम्हारा दुरूद तुम्हारा नाम लेकर पहुंचाते थे सुभान अल्लाह आपना के कहनो है तो भालो बाशी ता तो भाशा इप्रोकाश कोरा जाबेना तबे जो तो तुकू भालो बाशा अपनर रब्भो तो तो जोकू तो अपना के भालो बाशते पारी ना अकेले हो अल्लाह को याद करो परेशान हो दरूशरिफ पड़ो उदास हो या है या कयोम पड़ो खुश हो अलहम्दुलिल्ला पड़ो और कुछ नहीं कर सकते तो ये वीडियो आगे शेर करो अच्छी बात को फिलाना भी सदका है रासूल सल्लालह वैलाई सल्लम बोले छें जोकुन कुनों बांदा अलहर कछे दुई हाथ तूलें तोकुन अलहो ओई दुई हाथ फिले दिते लजज़ा भूद करें नमास के अंदर जब हाथ बंके आप खड़े होतें नियत बांद कर तो नियत बांद कर एक रकात में अगर आप इस हाथ को हटा कर तीन बार का एक खुजा लें तो आपकी नमास तूड़ जाती है और अगर एक बार आपने ये हाथ अटा लिया तो आपकी नमास तूड़ जाती है हमने ये गलतियां हजार बार कियें, मैंने मजजद हमां हजार लोगों को देखा, और खुद भी बच्पन में ये गलतियां की। तो कोशिश कीज़ें कि आने वली नसलों को ये विडियो दिखाइए, ताके वो ये गलतियां ना करें, जो हम करते आए हैं। और कोशिश करा करें, दो मिनिट की नमाज होती है, कोशिश करें, के हाथ बान के रखें, थोड़ा सा बरदाश कर लें, और ये वीडियो आगे दिखाईए लोगो को ताकि वो लोग ये कलती ना कर सकें, जो हम कर चुके हैं, अपना खायल रखिएगा, अलाह आफिस. उस दिन तुम्हारी सब परेशानियां खत्म हो जाएंगी, जिस दिन तुम्हें ये यकीन हो जाएगा, के हर काम अलाह की मर्जी से होता है. मेरी ये वीडियो पूरी देखना और शेर जरूर करना, जमीन के नीचे जो लोग कबर में है, वो एक सजदा करने के लिए अपसोस कर रहे हैं, और जो लोग जमीन के उपर है, वो सजदा नहीं करने के लिए बहाने ढून रहे हैं. अच्छे दीपे, आमीता के शाथेनी ये जानना के जाबो, सुभान अल्लाह।